आसाम में बेटा बेटा इंथैल्पी चेंज में न्यूमेरिकल्स के लिए हम काम कर रहे थे तो हमने बॉन्ड एनर्जी कर लिया था और एम सी डेल्टा टी भी कर लिया है। Now the very important one is Hess's law. Hess's law करने जा रहे हैं कि इनडायरेक्ट वे में अगर हमारे पास दो इक्वेशंस की वैल्यू दे देता है, तीसरी की कैसे निकालेंगे, उनको आपस में इंटरलिंक करना होता है, एक साइकिल बनाना होता है। तो हम इसको स्टार्ट करते हैं। <clears throat> इसमें हमारे पास हेस लॉ है। तो पहली बात इसकी डेफिनेशन भी आ सकती है हेसिस लॉ की। तो हेसिस लॉ की जो डेफिनेशन है that is, I am writing first कि किस तरीके से इससे क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। अकॉर्डिंग टू हेसिस लॉ ये कहता है कि अगर आपकी कोई इंथैल्पी चेंज है, आ, वो चाहे आप डायरेक्ट करें या इनडायरेक्ट करें, उसकी इंथैल्पी चेंज जो है वैल्यू सेम आएगी, लेकिन डिपेंड करेगा इनिशियल पॉइंट क्या था और फाइनल क्या था। तो enthalpy change is independent of path, path से इंडिपेंडेंट होती है, but depends on initial and final stages. पहले आपको इक्वेशन लिख के दिखाते हैं, उसके बाद जो है फिर इसको हम समझाते हैं। फॉर एग्जांपल जो हमने शुरू में बताया था आपको कि अगर आप कार्बन एंड ऑक्सीजन को मिला दें, इससे कार्बन डाइऑक्साइड बन जाएगी। तो इसमें अगर आपके पास minus two hundred kilo joule energy release होती है, तो अकॉर्डिंग टू हेसिस लॉ अगर आपने इससे कार्बन मोनोऑक्साइड बना दिया और कार्बन मोनोऑक्साइड को आपने फिर फर्दर ऑक्सीजन से रिएक्शन करवा दिया और कार्बन डाइऑक्साइड बना दिया, तो इन दोनों की एनर्जी जो है वो 200 के बराबर ही होगी। ये minus hundred and minus hundred भी हो सकती है, ये minus one ninety and minus ten भी हो सकती है। ये नहीं बता सकते कि कितनी होगी किसकी, लेकिन ये बता सकते दोनों का सम इतना होगा। तो इसलिए मैं यहाँ पर इसको अगर मार्क कर दूँ कि delta H one and delta H two, तो इसका मतलब ये हो जाएगा कि दोनों का जो सम है delta H one and delta H two का जो सम होगा वो माइनस टू हंड्रेड एनर्जी के बराबर होगा, मतलब जो डेल्टा एच आर है आपका उसके बराबर। इनमें से तीन आपके पास एक्चुअली वैल्यूज़ हैं, तो तीन में से एक, दो और तीन, इनमें से कोई एक वैल्यू अननोन होती है, उसको हमें फाइंड करना होता। तो पहले इसकी डेफिनेशन करते हैं। डेफिनेशन के दो पार्ट्स हैं। नंबर वन के enthalpy change of a reaction is independent of path या रूट, एंड दूसरा पार्ट है but depends on initial and final <clears throat> stages of reaction. तो आपके पास यहाँ से एरो ओरिजिनेट हो रहे हैं, this is initial stage, and जहाँ पे एरोज एंड हो रहे हैं ये फाइनल स्टेज है। आपकी ये दो चीज़ें सेम होनी चाहिए, बाकी इनडायरेक्ट में जो भी इंथैल्पी चेंज आएगी वो सेम होगी। <clears throat> अब इसको हम समझाने के लिए आपको कोई क्वेश्चन दिखाते हैं। Question, if delta H formation of C two H four is minus two hundred, sorry minus, चलिए पॉजिटिव फाइव हंड्रेड कर देते हैं इसको, and delta H formation of C two H six is positive twelve hundred, find delta H R for C two H four plus H two is equal to C two H six. इसकी आपको एंथैल्पी निकालनी है। तो अगर आप इस बात को समझते हैं कि फॉर्मेशन का मतलब क्या होता है तो that thing become very simple. जैसे जो इसने डेटा दिया है इसको मैं ज़रा साइड पे कर दूं, इस इक्वेशन को हमने सॉल्व करना है। तो हम यहाँ पे सोल्यूशन स्टार्ट करते हैं और सोल्यूशन में आपको क्या-क्या पता होना चाहिए। सोल्यूशन में आपको पता होना चाहिए फॉर्मेशन की डेफिनेशन। अगर वो आपसे कह रहा है कि सी टू एच फोर की फॉर्मेशन और फिर आपसे कह रहा है सी टू एच सिक्स की फॉर्मेशन, तो इसका मतलब आपके पास एलिमेंट्स होने चाहिए इसकी फॉर्मेशन में। ये डायटोमिक होता है, डायटोमिक में आ जाएगा। इसके लिए आपको दो कार्बन करने पड़ेंगे और दो हाइड्रोजन करने पड़ेंगे ताकि बराबर हो जाए, जबकि इसमें आपको दो कार्बन और तीन हाइड्रोजन करने पड़ेंगे। ये इनकी फॉर्मेशन की इक्वेशन है जो आपको बैकग्राउंड नॉलेज में आपको ये बात समझा दी गई थी कि ये फॉर्मेशन की डेफिनेशन जो हैं वो अगर अच्छे तरीके से आएंगी तो आपका ये काम हो जाएगा। अगर इन्हीं इक्वेशन को इसमें लिंक करना हो तो आपके सामने किस तरीके से लिंक करेंगे? भाई जिसकी फॉर्मेशन की बात की है इसने, मैंने उसकी तरफ एक एरो कर दिया इस तरीके से, और इसमें जो है इसके एलिमेंट्स लिख दिए, कार्बन ए और हाइड्रोजन। यहाँ पे दो लगा देंगे, यहाँ पे सॉलिड कर देंगे इसको और दो लगा देंगे, तो हमारे पास ये फॉर्मेशन की इक्वेशन बन गई और इसकी वैल्यू मैंने उठा के यहाँ पे लिख दी पॉजिटिव फाइव हंड्रेड। इसकी वैल्यू जो हमें फाइंड करनी थी इसको मैं एक्स कर देता हूँ। अब दूसरी जो आपको इन्फॉर्मेशन दे रहा है वो ये दे रहा है फॉर्मेशन इसकी भी बताइए आपको। आपने इसकी तरफ एरो किया और टू सी लिख दिया और थ्री एच टू लिख दिया, जो कि गैस है और ये सॉलिड, अब आपने इसकी वैल्यू उठा के लिख दी पॉजिटिव 1200। अगर हम तीनों चीज़ों को बराबर करने की कोशिश करें तो ये सारी की सारी चीज़ें जो हैं आप इसमें एक जैसी होंगी। देखते हैं इसमें, इसमें और इसमें अगर गौर से देखें तो क्या-क्या बन रहा है। आपके पास सारे केसेस में दो कार्बन बन रहा है और छः हाइड्रोजन बन रहा है इन तीनों जगहों पे। देखें गौर से, दो कार्बन और छः हाइड्रोजन। इस बेस के ऊपर अगर मैं यहाँ पर एक हाइड्रोजन इसको साथ लिख दूँ तो ये पूरी साइड बराबर हो जाएगी। देखें, तो इसका मतलब ये हुआ कि इसलिए सिखा रहा हूँ कि नेक्स्ट टाइम हमें ये काम नहीं करना, नेक्स्ट टाइम हमें इसको आसान लफ्ज़ों में लेके जाना है, and that is C two H four H two is equal to C two H six. Intermediate में आपके पास सिर्फ एक बॉक्स बना होता है, और जब ये बात कर रहे हैं कि अगर आप इसको गौर से देखना चाहते हैं तो देख लें कि ये दोनों चीज़ें एक्चुअली एक ही चीज़ है, ये दोनों एक दूसरे के बराबर हैं, एक ही चीज़ है। अगर एक चीज़ है तो मैं यहाँ पर लिख दूंगा, मैं सिर्फ सी एंड एच टू, यहाँ पर लगा दूंगा दो, यहाँ पर लगा दूंगा तीन, तो मेरे पास इसकी फॉर्मेशन भी हो जाएगी और मेरे पास इसकी फॉर्मेशन भी हो जाएगी। एलिमेंट की फॉर्मेशन क्योंकि ज़ीरो होती है वो हमें पता नहीं है, वो हमें, अ, होती ज़ीरो है तो उसको निकालने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर मैंने लिख दिया पॉजिटिव 1200, इसकी वैल्यू थी, इसकी थी पॉजिटिव 500, ये भी लिख दिया मैंने। तो अब इस केस में जो हमारी ऑब्जेक्टिव रिएक्शन थी वो हमने ब्लैक कलर में लिखी हुई है, और जो इंटरमीडिएट आ रहे हैं हमारे पास उसको हमने रेड कलर यूज़ किया है। आखिर में आपको ये करना है कि जो अपनी मेन इक्वेशन थी, मेन इक्वेशन में आपने रिएक्टेंट से प्रोडक्ट की तरफ एक एरो खींच देना है, मतलब यहाँ से यहाँ पर आपने एक एरो खींच देना है। जो एरो इनमें से रेड में से मेरे साथ होगा उसकी वैल्यू को हम ऐसे ही लेके चलेंगे, जैसे मैं ऊपर जा रहा हूँ ये भी ऊपर जा रहा है, इसकी वैल्यू ऐसी रहेगी। लेकिन अगर मैं इसमें नीचे जा रहा हूँ और ये ऊपर जा रहा है, इसका मतलब ये एंटी डायरेक्शन में जा रहा है। जब एंटी डायरेक्शन में जाएगा तो हम क्या करेंगे, इसकी वैल्यू को फ्लिप कर देंगे, इसकी वैल्यू को यहाँ से ये कट कर देंगे, बस साइन चेंज कर देंगे, माइनस फाइव हंड्रेड कर देंगे इसको, तो इसकी साइन चेंज हो जाएगी। अब ये क्यों चेंज होगी ये भी आपको बताते हैं। तो इसकी वैल्यू जो है हमें फ्लिप करनी है, क्यों करनी है? तो इसमें हमारे पास एक्स जो था, हमारे पास डेल्टा एच आर जो था वो बराबर हो जाएगा, इसकी वैल्यू को चेंज कर देंगे, माइनस फाइव हंड्रेड कर देंगे, और उसकी वैल्यू को पॉजिटिव 1200 रहने देंगे, साथ था, और बीच में लगा देंगे प्लस का साइन। तो इस तरीके से हमारे पास जो एक्स था, डेल्टा एच आर था हमारे पास, ये आ जाएगा minus five hundred plus twelve hundred, मतलब पॉजिटिव सेवन हंड्रेड इसका आंसर आ जाएगा। अब ये बता देता हूँ कि बा-, हमने इसकी वैल्यू को फ्लिप क्यों किया।
देखिए अगर हमारे पास ये इंथैल्पी चेंज हमने दी है, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन जो है मिलके वाटर बनाते हैं, इसमें अगर इतनी एनर्जी रिलीज हो रही है, आप वाटर से दोबारा ये चीज़ें बनाएं उतनी एनर्जी एब्जॉर्ब हो जाएगी। एनर्जी प्रोफाइल डायग्राम अगर मैंने फॉरवर्ड की, ये जो है मेरे पास फॉरवर्ड डायरेक्शन में इस तरीके से है, तो अगर मैं आगे जाऊंगा इसका मतलब मुझे यहाँ से यहाँ तक नीचे जा रहा हूँ और ये जो है एनर्जी चेंज आ जाएगी आपके पास, मतलब फिफ्टी माइनस फाइव हंड्रेड, तो हमारे पास माइनस फोर फिफ्टी इसका आंसर आ जाएगा। इस तरीके से अगर आप बैकवर्ड मूव करेंगे, इसमें रिएक्शन आपका एक्चुअली उल्टा जा रहा है, रिवर्स है ये उसी रिएक्शन का। रिवर्स में अगर आप जाएंगे तो आपका रिएक्टेंट फिर ये हो जाएगा और प्रोडक्ट ये हो जाएगा। तो ये आपको एनर्जी प्रोफाइल डायग्राम में बताया था। इस वक्त आपके पास जो इसका आंसर आएगा दैट इज़ 500 माइनस फिफ्टी, तो इसका आंसर आ जाएगा आपके पास पॉजिटिव 450। तो किसी रिएक्शन को जब उल्टा करते हैं उसकी वैल्यू जो है चेंज हो जाती है, साइन चेंज हो जाती है उसकी। तो इस बेस के ऊपर हमने इसको क्वेश्चन को सॉल्व किया। तो आइंदा हमारे पास जब भी क्वेश्चन आता है तो हम नॉर्मली ये चीज़ नहीं ड्रॉ कर रहे थे एमसीक्यूज वगैरह में, अगर ड्रॉ कर दे अच्छी बात है। ये पूरा कंप्लीट साइकिल बनाने के लिए आपको एक इंटरमीडिएट बीच में लेके आनी होती है। तो इसको हम दूसरे तरीके से भी कर सकते थे। हमारे पास ये दो इक्वेशन आई हुई थी, तो हमारे पास सबसे बेस्ट वे जो है वो यही है कि इसको इस तरीके से यूज़ कर लिया जाए, और अगर इक्वेशंस गिवन हो तब भी कर सकते हैं इसको। इसी क्वेश्चन को मैं इन इक्वेशन की बेस के ऊपर सॉल्व करता हूँ। ये जो मैंने इक्वेशन लिखी है फॉर्मेशन की जो उसने बताई थी, तो ये हमारे पास बैकग्राउंड नॉलेज थी और कभी इक्वेशन भी उठा के दे देता है तो उस वक्त हम कैसे सॉल्व करेंगे। तो ऑल्टरनेट वे में आपको बता रहा हूँ कि किस तरीके से सॉल्व करना होगा इसको। तो हमारे पास जो जनरलाइज इक्वेशन थी वो ये थी कि C two H four plus H two is equal to C two H six, हमें इसकी वैल्यू फाइंड करनी थी। और जो हमारे पास दो इक्वेशन थी वो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ यहाँ पर। तो इसको अगर आप गौर से देखें तो इसका पहली इक्वेशन को इसमें सा, इसके साथ मुझे कनेक्ट करना है। असल में मुझे इनको कनेक्ट करना है आपस में। कनेक्ट करने के लिए आपको इसका रिएक्टेंट या प्रोडक्ट इसमें नजर आएगा। तो आपको दो चीज़ें नजर आ रही हैं, एक ये चीज़ इसमें है और एक आपके पास ये चीज़ है, इसमें हाइड्रोजन भी नजर आ रही है आपको। दो रिएक्टेंट, दो चीज़ें नजर आ रही हैं आपको। आप इनमें से बल्कि चीज़ की तरफ चले जाएंगे। बल्कि इसमें से क्या है, बड़ी चीज़ जो है that is C two H four. तो सी टू एच फोर अगर इसमें है और प्रोडक्ट है आपके पास, तो प्रोडक्ट है तो आपने इसको एरो इस तरफ कर दिया इसको, और यहाँ पे दो सी एंड दो एच टू लिख दिया, तो आपके पास वो वाली कनेक्ट कर दिया आपने इसमें। और इसकी वैल्यू जो दी थी उसने पॉजिटिव फाइव हंड्रेड दी थी, वो भी हमने उठा के इसमें लिख दी कि पॉजिटिव फाइव हंड्रेड इसकी वैल्यू है। इस तरीके से अगर हम दूसरी इक्वेशन की बात करते हैं तो दूसरी इक्वेशन का रिएक्टेंट या प्रोडक्ट जो है वो आपके पास सी टू एच सिक्स जो है इसमें आ रहा है, ठीक है। अगर हाइड्रोजन की बात करें तो hydrogen is a minor thing, major की तरफ जाना है तो आपके पास ये आ रहा है आपके पास, तो आपने ये भी प्रोडक्ट था तो आपने इस तरफ कर दिया इसको। और इस तरीके से करने के बाद जो है आप यहाँ पे क्या लिखेंगे, दो सी लिखेंगे और तीन एच टू लिखेंगे, ठीक है। और इस तरीके से फिर आपको करना क्या था, फिर आपको एक अपनी तरफ से एक एरो घुमाना है यहाँ पर।
तो ये विजिबिलिटी इसकी कम है थोड़ी सी, हम दूसरा ले लेते हैं कोई। तो इस तरीके से हमने एक एरो घुमा दिया। अब इसमें जो मेरे साथ है उसको सेट रहने दूंगा, ये साथ है मेरे और ये अगेंस्ट है। इसकी वैल्यू नहीं लिखी थी, इसकी वैल्यू थी पॉजिटिव ट्वेल्व हंड्रेड। तो इस बार हमारा एक्स हो जाएगा minus five hundred plus twelve hundred, answer वही आ जाएगा पॉजिटिव सेवन हंड्रेड। तो इक्वेशन को भी आप इसमें लिंक किया जा सकता है, इक्वेशन भी बनाया जा सकता है। अगर इक्वेशन नहीं है तो वो आपके पास बेसिक डेफिनेशन जो है उसकी बेस के ऊपर चल रहा होता है। तो इसका मतलब ये होगा जब जिस चीज़ की फॉर्मेशन देगा हम एरो उसकी तरफ बना देंगे, क्योंकि रिएक्टेंट दूसरी तरफ होते हैं उसके। एक और केस करते हैं जिसमें हमारे पास कंबशन का डेटा आएगा। तो अगर कंबशन का data, second question is if delta H C combustion of C two H two H two and C two H six are minus thousand, minus four hundred and minus twenty two hundred respectively. Find delta H R for C two H four H two and C two H six. यही निकालना है आपको, डेल्टा एच आर इसका निकालना है। अब उसने कंबशन का डेटा दे दिया आपको। आपको पता है अगर आप इसको कंबस्ट कर देंगे तो क्या बनेगा इससे, कार्बन डाइऑक्साइड एंड वाटर बन जाएंगे। दो कार्बन डाइऑक्साइड दो वाटर बन जाएंगे। इसकी वैल्यू उसने बताई है माइनस थाउजेंड, मैंने लिख दी उठा के। फिर उसने आपसे कहा है कि इसकी कंबशन की वैल्यू भी दी आपको, इसको जलाएंगे क्या बन जाएगा इससे, इससे एच टू ओ बन जाएगा। इसकी वैल्यू उसने माइनस फोर हंड्रेड दी है, वो भी लिख दी हमने। और इसकी वैल्यू जो कंबशन की दी है that is minus twenty two hundred, इससे बनेगा क्या, दो सी ओ टू बन जाएंगे एंड तीन वाटर बन जाएंगे। मैं दोबारा दिखा रहा हूँ कि ये चीज़ इसके हमेशा बराबर होगी, गौर से देख लें कि दोनों चीज़ें बराबर होती हैं। दो कार्बन डाइऑक्साइड इसमें भी हैं, दो उसमें भी हैं, तीन वाटर इधर भी हैं, तीन वाटर उधर भी हैं। इसलिए नेक्स्ट टाइम जब हम बनाएंगे तो इसको इस तरीके से नहीं बनाएंगे, बल्कि इस साइकिल को हम कुछ इस तरीके से कंप्लीट करेंगे कि C two H four plus H two gives you C two H six, और हमें यहाँ पर सिर्फ एक इंटरमीडिएट बनाना होता है इस, इस तरीके से।
यहाँ पर हमारे पास दोनों तरफ से एक ही चीज़ आ रही है, तो इसको जला दें या उसको जला दें, तो दो सी ओ टू एंड तीन एच टू ओ से इसकी भी कंबशन हो जाएगी, इसकी भी हो जाएगी और इसकी भी हो जाएगी। और हमें फाइंड क्या करना था, ये फाइंड करना था। इनकी वैल्यूज़ क्या क्या हैं वो लिख दी हमने, माइनस थाउजेंड, इसकी माइनस फोर हंड्रेड, इसकी माइनस ट्वेंटी टू हंड्रेड। आप गौर से देखें, इसका भी वन मोल है, इसका भी वन मोल, इसका भी वन मोल। अगर ये मोल चेंज होते तो हम मल्टीप्लाई कर देते इसको। इसका वन मोल था, वन से मल्टीप्लाई कर देते, इसका भी वन मोल था, इसका भी वन मोल था। अगर हमारे पास मोल ज़्यादा होते उसी नंबर से मल्टीप्लाई कर देते। फिर क्या करना है, फिर एक एरो अपनी तरफ से घुमाना था, तो हमने यहाँ से रिएक्टेंट से प्रोडक्ट की तरफ एक एरो घुमा दिया। अब हमने देखा कि कौन कौन सी लाइन हमारे साथ जा रही है, तो मैं नीचे की तरफ जा रहा हूँ, ये भी नीचे की तरफ जा रहे हैं, तो ये दोनों साथ हैं। मैं ऊपर जा रहा हूँ और ये उल्टा आ रहा है, इसकी वैल्यू फ्लिप करनी पड़ेगी। तो हमारे पास इस वक्त एक्स बन जाएगा, इसकी वैल्यू को एज इट इज़ लिखेंगे, इसकी वैल्यू को भी एज इट इज़ लिखेंगे, उसकी वैल्यू को हम साइन चेंज कर देंगे, सॉरी पॉजिटिव ट्वेंटी टू हंड्रेड है, सिर्फ साइन चेंज कर देंगे और इन सब के दरमियान क्या लगा देंगे, प्लस करना है इन सबको। तो प्लस करने के लिए हमने इसमें भी प्लस लिख दिया, इधर भी प्लस लिख दिया, तो आंसर बन जाएगा minus thousand minus four hundred and positive twenty two hundred. तो ये फोर्टीन है, मेरे ख्याल में बन जाएगा positive eight hundred is the answer, which is your delta H R. देखें, जिनकी कंबशन दी थी हमारी टेल उस तरफ जा रही है और जिनकी फॉर्मेशन दी थी उस तरफ हेड जा रहा है। ये दिखाता हूँ आपको। पहले केस में इनकी फॉर्मेशन दी हुई थी आपको, गौर से देखें क्वेश्चन में, यहाँ पर इसको मैं हाईलाइट कर देता हूँ। आपको फॉर्मेशन दी थी तो आपने एरो इसकी तरफ बना दिया, आपको फॉर्मेशन दी थी इसकी तो आपने एरो इसकी तरफ बना दिया। अब जब कंबशन दी तो आप लोगों ने एरोस जो है दूसरी तरफ कर दिए, क्योंकि उससे आपके पास प्रोडक्ट्स डिफरेंट आनी थी। अब देखें यहाँ पर आपको डेल्टा एच सी दिया था, कंबशन आपने उसकी तरफ टेल बना दी, जो चीज़ थी, जो स्पीशी थी, इसकी तरफ आपने टेल बना दी, और जो जो जिस जिस चीज़ की कंबशन देता जा रहा है आप उसकी तरफ टेल करते जा रहे हैं और उससे ऑक्साइड्स दूसरी तरफ आएंगे। तो इस बेस के ऊपर आपको छोटी सी एक बात का ख्याल करना है, फिर हम जो है इंशाल्लाह आगे कोई ख़ास काम नहीं है, बस क्वेश्चन सॉल्विंग पे चले जाएंगे हम लोग। तो यहाँ पे इसको मैं इस बात को हाईलाइट कर देता हूँ। अगर किसी चीज़ की डेल्टा एच फॉर्मेशन बताता है तो आप एरोज की तरफ कर दें फिर, और अगर किसी चीज़ की डेल्टा एच कंबशन बताता है तो आप फिर टेल उसकी तरफ कर दें, एरो किसी और तरफ कर दें। क्यों? फॉर्मेशन में आपके पास ऊपर हो जाएगा कंपाउंड जिसका बताया आपको, और नीचे आपके पास आ जाएंगे एलिमेंट्स। और कंबशन बता रहे हैं तो आपके पास जो सब्सटेंस होगा उस वो होगा गिवन होगा और उसके ऑक्साइड्स गिवन नहीं होंगे, आपको ऑक्साइड्स की तरफ एरो बनाना होगा। तो ये वाला काम करना होगा। इस बेस पे हम कुछ क्वेश्चंस करवाते हैं आपको, और उसके बाद जो फिर आप इसमें लिंक करने का इक्वेशन को होता है उसको उन क्वेश्चंस को भी देखते हैं। तो यहाँ पर हम कुछ क्वेश्चन करवाते हैं यहाँ पर आपको, ताकि कॉन्सेप्ट सीधा हो जाए। नंबर वन क्वेश्चन जो है वो ये है कि आपको बता रहा है enthalpy change of formation of iron oxide, इसकी फॉर्मेशन बताइए आपको, एंड एल्यूमिनियम ऑक्साइड की फॉर्मेशन भी बताइए आपको, और आपसे ये रिएक्शन जो है इसके बारे में पूछा है आपको। तो जिस चीज़ की फॉर्मेशन बताई है आप लोग क्या करेंगे उसके लिए, आपको इसकी फॉर्मेशन बताइए, आपको इसकी फॉर्मेशन बताइए। फॉर्मेशन बता दिया आपने, लिख दिया यहाँ पर, और यहाँ पर एफ ई एंड ओ भी लिखना था आपको। तो आपने यहाँ पर लिखने के बाद जो है क्या कर दिया, इसको इसकी वैल्यू उठा के लिखी and that is minus two six six. अब यहाँ पर तीन मोल बन रहे हैं, उसने आपको दिए पर मोल के हिसाब से, आप इसको तीन से मल्टीप्लाई करते हैं। फिर आपको इसकी फॉर्मेशन की बात की है, आप इस तरफ एरो खींच दें, यहाँ पर आपको पता है एल्यूमिनियम एंड ऑक्सीजन आ जाएगा, और इसकी वैल्यू जो है that is minus one six seven six दिया आपको, आपने लिख दिया। इसका वन मोल था तो आपने वन से मल्टीप्लाई कर दिया इसको, और फिर एक एरो जो है इसको फाइंड करने के लिए हम अपनी तरफ से खींचेंगे and that arrow will be this one. इसमें देखना है कि कौन सा एरो हमारे साथ जा रहा है, उसकी वैल्यू को वैसे ही ले लेंगे। तो ये एरो हमारे अगेंस्ट जा रहा है जबकि ये एरो साथ है, इसलिए हमारे पास डेल्टा एच आर जो था इस रिएक्शन का वो बन जाएगा three into positive two six six, क्योंकि ये एरो उल्टा जा रहा था इसकी वैल्यू, जबकि बीच में प्लस आ जाएगा और उधर आ जाएगा हमारे पास one into minus one six seven six, ये ऐसा आ जाएगा। इसको अगर सॉल्व करते हैं तो हमारे पास आंसर आ जाएगा ख़त्म, and that is two six six into three, तो ये हो गया positive seven ninety eight, one six seven six minus one six seven six, तो आंसर आ गया माइनस एट सेवेंटी एट। तो माइनस एट सेवेंटी एट हमारे पास आंसर हो गया इसका। और करते हैं क्वेश्चन इसके।
इस केस में आपको देखते हैं कि क्या प्रोवाइड कर रहा है, वो आपको फॉर्मेशन प्रोवाइड कर रहा है। मैंने देखा फॉर्मेशन है ये इसकी, जिसकी फॉर्मेशन दी है आप उसकी तरफ एक एरो खींच दें, नीचे आपको पता है ये इसके एलिमेंट्स आ गए, और इसकी फॉर्मेशन की वैल्यू दी है उसने माइनस नाइन फोर ज़ीरो, इसका एक ही मोल था, एक से मल्टीप्लाई कर दिया। दूसरा उसने दिया है फॉर्मेशन दी है कार्बन मोनोऑक्साइड की, आपने इसकी तरफ एरो कर दिया, इसकी वैल्यू दी है माइनस वन वन ज़ीरो, आपको पता है कार्बन एंड ऑक्सीजन से ये भी बन जाएगा, और इसके दो मोल से आपने दो से मल्टीप्लाई कर दिया, और फिर क्या करना है, एक एरो अपनी तरफ से खींचना है इसकी वैल्यू फाइंड करने के लिए। इसकी वैल्यू जो है एक्स फाइंड करने के लिए you need to do this thing, एक एरो। तो इसमें ये मेरे अगेंस्ट जा रहा है जबकि ये मेरे साथ है, तो मेरा एक्स जो है इक्वल हो जाएगा पॉजिटिव नाइन फोर्टी, जबकि वहाँ पर आ जाएगा माइनस टू टू ज़ीरो। इसको सॉल्व कर लेंगे तो positive seven twenty I guess answer आ जाएगा, तो पॉजिटिव सेवेंटी सेवन ट्वेंटी। और देखते हैं ये क्वेश्चन जो है इसमें आपको फॉर्मेशन दे रहा है, कैसे दे रहा है फॉर्मेशन, डेल्टा एच एफ लिखा हुआ है हाइड्रोजन परऑक्साइड की। आपने हाइड्रोजन परऑक्साइड की तरफ एरो किया, इसकी वैल्यू देखी वन एट सेवन पॉइंट एट, इसके दो मोल से दो से मल्टीप्लाई कर दिया आपने। दूसरी बात, मतलब यहाँ पर आपको हाइड्रोजन एंड इसके एलिमेंट्स लिख दिया आपने, वो बैलेंस करने की जरूरत नहीं क्योंकि क्वेश्चन एमसीक्यू है ये, वैसे भी ज़रूरत नहीं पड़ती वैसे। अच्छा, इसके बाद जो है आपको दूसरी चीज़ जो दे रहा है दैट इज़ वाटर की फॉर्मेशन। तो जब वाटर की फॉर्मेशन दे रहा है तो आपने क्या किया कि एक एरो वाटर की तरफ खींच दिया और इस तरीके से आपने इसकी वैल्यू उठा के लिख दी that is minus two eighty five point eight, इसके भी दो मोल से आपने दो से मल्टीप्लाई कर दिया और फिर हमें एक एरो अपनी तरफ से खींचना है, मतलब ऐसे। तो अगर गौर से देखें इसको, ये विजिबिलिटी इसका फिर इशू आ रहा है तो मैं कोई डार्क कलर ले लेता हूँ। तो इसमें ये मैं जा रहा हूँ नीचे, ये जा रहा है ऊपर, इसलिए इसकी वैल्यू फ्लिप हो रही है। मैं भी ऊपर जा रहा हूँ, ये भी ऊपर जा रहा है, इसकी वैल्यू साथ होगी। तो x is equal हो जाएगा two into positive one eighty seven point eight, बीच में प्लस आ जाएगा, and two into minus two eighty five point eight, उसकी वैल्यू वैसी रहेगी, इसकी वैल्यू हमने चेंज कर दी। तो सॉल्व कर लेते हैं। तो ये है one eighty seven point eight, one eighty seven point eight into two कर दिया, 375.8 आ गया और 6 आ गया, जबकि उस तरफ से आपके पास आ जाएगा पॉजिटिव नेगेटिव नेगेटिव हो जाएगा, दैट इज 285.8 इंटू 2 कर दिया तो ये बन गया 571.6 एंड इसमें माइनस कर देते हैं 375.6, तो आंसर आ गया आपके पास नेगेटिव 196। और देखते हैं, ये रिपीटेड है, चले यही देख लेते हैं। 28, enthalpy change of formation of propane. Propane का फार्मूला जो है वो क्या होता है, अगर नहीं पता सबको तो पता चल जाएगा। प्रोपेन जो है आप लोग ऑर्गेनिक में थोड़ा सा पढ़ के आए थे, तो दैट इज सी थ्री एच एट होगा, और सारे फार्मूला एक जैसे लिखे अगर आपको नहीं पता था। फिर आपको ये बात पता है कि सी वन से सी फोर तक गैसेज होती हैं, इसलिए गैस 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 लिक्विड बोला काट देंगे, स्टैंडर्ड उस पर होना चाहिए। तो हमारे पास इसकी असल में फॉर्मेशन लिखनी है इसकी, ठीक है, ये सारे सही लिखे हुए हैं इसने। फॉर्मेशन किस चीज़ से होती है, एलिमेंट से होती है। एलिमेंट किस फॉर्म में होना चाहिए, अपनी स्टैंडर्ड फॉर्म में होने चाहिए। तो आपके पास एलिमेंट जो हैं स्टैंडर्ड फॉर्म में होने चाहिए। कार्बन गैस नहीं होता, काटता जा रहा हूँ, कार्बन सॉलिड होता है, और हाइड्रोजन गैस होती है, डायटोमिक फॉर्म में भी होती है। तो C will be the correct answer. फिर अब आपके पास क्वेश्चन आ गया, इसमें इक्वेशन नहीं दी उसने। इक्वेशन क्यों नहीं दी, उसको पता था कि बच्चे जो है उनको पढ़ाया था, उसकी डेफिनेशन आती थी, तो इस तरीके से आप इसकी इक्वेशन लिख सकते हैं। क्वेश्चन क्या हो गया, प्रोपेनोन की आप फॉर्मेशन की इक्वेशन लिख दें और उसको फाइंड भी करें। तो प्रोपेनोन का फार्मूला ये गिवन है आपके पास, तो हमने क्या किया, लिखा यहाँ पर सी थ्री एच सिक्स ओ, इसकी फॉर्मेशन के लिए इसके एलिमेंट्स हो गए कार्बन, हाइड्रोजन एंड ऑक्सीजन लिख दिया। बैलेंस करेंगे तो 3 हो जाएंगे, ये डायटोमिक फॉर्म में होता है, ये भी डायटोमिक फॉर्म में होता है, तो इसको हमें 3 करना पड़ेगा, इसको हमें हाफ करना पड़ेगा। क्यों, फॉर्मेशन की इक्वेशन में लिखा होता है 1 मोल इसका बनना चाहिए जो चीज़ बना रहे हैं। अब इनकी स्टेट सिंबल अगर लगानी हो तो आपकी मर्जी है, वरना तो कोई ज़रूरत नहीं है खास, क्योंकि यहाँ पर हमने लिख दिया क्योंकि हमें क्वेश्चन सॉल्व करना है। अब इसमें क्या क्या चीज़ें वो बता रहा है आपको, तो ये हो गया आपका एक्स जिसको आपने फाइंड करना है, और वो आपको डेटा जो दे रहा है उसके साथ लिंक करते जा रहे हैं। वो कह रहा है कंबस्चन ऑफ हाइड्रोजन दे रहा है आपको, आपने हाइड्रोजन की कंबस्चन है तो आपको पता है इसको कंबस्ट कर दूंगा तो वाटर बन जाएगा इससे। इसकी वैल्यू दी है माइनस टू एटी सिक्स लिख दिया मैंने, और इसको मैंने 3 से मल्टीप्लाई कर दिया, 3 मोल्स हैं इसके। इस तरीके से सेकंड जो इंथैल्पी दे रहा है वो आपको वो दे रहा है enthalpy change of combustion of carbon.
तो आपने कार्बन को कंबस्ट कर देंगे, कार्बन डाइऑक्साइड बन जाएगा। माइनस थ्री नाइन्टी फोर लिखा आपने, इसके तीन मोल्स थे तो तीन मोल से मल्टीप्लाई कर दिया, इसके भी तीन थे तो आपने तीन से मल्टीप्लाई कर दिया। इस तरीके से लास्ट चीज़ जो है कंबस्शन ऑफ प्रोपेनोन दे रहा है आपको, इसको अगर कंबस्ट कर देंगे तो आपको पता है कि कार्बन डाइऑक्साइड बन जाएगा एंड वाटर बन जाएगा। अब आपके जहन में क्वेश्चन आ रहा होगा कि सर जो है बैलेंस क्यों नहीं कर रहे, तो बैलेंस कर भी दूं तो कोई फर्क नहीं पड़ने वाला, वैसे ही है, क्योंकि हमें तो क्वेश्चन सॉल्व करना है। आपकी एरो की डायरेक्शन अगर सेट होगी तो हमारा साइकिल सही तरीके से कंप्लीट हो जाएगा। इसकी वैल्यू वन सेवन थ्री एट सिक्स लिख दिया मैंने और इसका वन मोल था, वन से मल्टीप्लाई कर दिया। और आखिरी काम क्या था, हमने यहाँ पे एक एरो अपनी तरफ से घुमाना था और इस तरीके से ये एरो घूम गया। अब इस तरीके से अगर मैं नीचे जा रहा हूँ तो ये भी उसी डायरेक्शन में दोनों, इसलिए इनकी वैल्यू ऐसी ही रहेंगी, जबकि मैं ऊपर जा रहा हूँ और ये नीचे आ रहा है, इसलिए इसकी वैल्यू फ्लिप हो जाएगी। तो हमारा एक्स जो है वो इक्वल हो जाएगा three into three ninety four, फिर हो जाएगा three into minus two eighty six, जैसे हैं वैसे लिखते जा रहे हैं, जबकि यहाँ पर हो जाएगा हमारे पास पॉजिटिव वन सेवन थ्री एट, ये इसकी आ गई वैल्यू, और बीच में लगा देने हमने प्लस, और आंसर आ जाएगा हमारे पास। तो इस केस में थ्री नाइन्टी फोर इंटू थ्री, तो one one eight two negative, two eighty six into three negative eight five eight, one one eight two इसमें ऐड कर दिया हमने, नेगेटिव टू ज़ीरो फोर ज़ीरो, जबकि इसका आंसर आपके पास था one seven three eight, sorry one seven eight six था, ठीक है, वन सेवन एट सिक्स था, पॉजिटिव वन सेवन एट सिक्स। तो यहाँ से इसको हम रिमूव कर देते हैं, तो लिख दिया वन सेवन एट सिक्स, तो माइनस वन सेवन एट सिक्स हमारे पास आंसर आ गया माइनस टू फाइव फोर। तो इस तरीके से इसको सॉल्व कर लिया। इस तरीके से हमारे पास जितने क्वेश्चंस आएंगे इंशाल्लाह हम उनको करते जाएंगे, और इसमें कोई बड़ा काम नहीं है, सिंपल से हैं। और तीन तरह के क्वेश्चंस आते हैं बॉन्ड एनर्जी के, Hess's law से और इस तरीके से।
एम सी डेल्टा टी से। अब ये इक्वेशन में अगर आप गौर से देखें तो आपको क्या दे रहा है, वो फॉर्मेशन आपको प्रोवाइड कर दी है इन सब की। जिस जिसकी फॉर्मेशन दी है आप उस, उस तरफ एरो खींच दें। नंबर वन एरो जो है हमारा वो हो जाएगा मैग्नीशियम ऑक्साइड की तरफ, तो तीन से मल्टीप्लाई करना है इसकी वैल्यू को, माइनस टू ज़ीरो सिक्स लिख दिया आपने। फिर के सी एल की वैल्यू दी आपको फॉर्मेशन, आपने लिखा फोर थर्टी सेवन नेगेटिव, इसका वन मोल था, वन से मल्टीप्लाई कर दें। एंड फिर के सी एल ओ थ्री की वैल्यू दी आपको माइनस थ्री नाइन्टी वन, और इसका भी एक ही मोल था आपके पास, तो आपने एक से मल्टीप्लाई कर दिया। और उसके बाद किसी एलिमेंट की देने की ज़रूरत नहीं थी। अब इसको हम आप इसमें इस तरीके से घुमा दें तो देखते हैं कि कौन सा एरो हमारे साथ है और कौन सा अगेंस्ट जा रहा है। तो ये मैं नीचे जा रहा हूँ, ये ऊपर जा रहा है, ये अगेंस्ट है। मैं अपवर्ड जा रहा हूँ, ये भी अपवर्ड जा रहे हैं, तो ये साथ हैं दोनों। तो इसकी वैल्यू को फ्लिप करना पड़ेगा एक्स निकालने के लिए। तो हमने लिखा एक्स इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, एक्स इज इक्वल टू हो जाएगा हमारे पास पॉजिटिव थ्री नाइन्टी वन, और वहाँ से हमारे पास आ जाएगा positive three into minus six zero two and positive one into minus four thirty seven. इसमें से ढूंढना है इसको, तो इसमें से अगर ढूंढते हैं तो आपका ये नंबर जो है इसमें देख लेते हैं कि क्या इसने दिया है शुरू में। तो हमारे पास मैथ्स है सिंपल, अब तो कुछ नहीं बचा। तो आपका ये जो है इसको पॉजिटिव में लेके जा रहा है, माइनस थ्री से मल्टीप्लाई कर रहा है। हमारे पास क्या होना चाहिए, इसको पॉजिटिव में आना चाहिए इसका आंसर। तो ये तो गलत हो गया, नेगेटिव से मल्टीप्लाई कर रहा है, तो ये वाला करेक्ट लग रहा है मुझे। तो सिक्स जीरो टू को तीन से मल्टीप्लाई करना था, मैंने सिर्फ क्रॉस चेक किया, बस यही वाला आंसर बन जाएगा। इस तरीके से अगर आपको और चेक करना है कर लें। फोर थर्टी सेवन जो है आपका नेगेटिव में आएगा, तो यहाँ पर भी फोर थर्टी सेवन आपका नेगेटिव में आ रहा है। इस तरीके से थ्री नाइन्टी वन जो है आपका पॉजिटिव में आना चाहिए, तो थ्री नाइन्टी वन आपका पॉजिटिव हो जाएगा इस तरीके से। तो C will be the correct answer. इस तरीके से हम इसके क्वेश्चंस बाकी जो है क्वेश्चन इंशाल्लाह आप लोग कर लेंगे सॉल्व, और फिर उसको फिर हम डिस्कस करेंगे, तो ये बात जो है सारी क्लियर हो जाएगी और क्लियर हो जाएगी। तो नेक्स्ट क्लास तक के लिए अल्लाह हाफिज़, टेक केयर, बाय बाय।